नमस्कार, स्वागत है आपका NewZ World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। एक नजर डालेंगे उत्तराखंड की खबरों पर। मुख्यमंत्री त्रिवेन्द्र सिंह रावत ने सचिवालय में पिथौरागढ़, बागेश्वर और चंपावत जिलों की मुख्यमंत्री घोषणाओं की समीक्षा की। बैठक में विधायक वर्चुअल माध्यम से मौजूद रहे। समीक्षा के दौरान मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को निर्देश दिए कि सीएम घोषणाओं को निर्धारित समय में पूरा किया जाए और हर महीने मुख्यमंत्री सीएम घोषणाओं की समीक्षा करेंगे। बता दें, कार्यों में तेजी लाने के लिए जिलाधिकारियों को पंद्रह दिन में घोषणाओं की कार्य प्रगति की समीक्षा करने के निर्देश दिए गए हैं। सीएम घोषणा पोर्टल पर भी सभी घोषणाओं को अपडेट रखने के निर्देश दिए गए। चमोली में तपोवन त्रासदी को 200 घंटे से ज्यादा हो चुके हैं और ऋषि गंगा साइट और तपोवन इनटेक एडिट टनल पर दोनों जगह लगातार रेस्क्यू अभियान जारी है। बता दें, आज तपोवन इनटेक एडिट टनल से तीन और शवों को रेस्क्यू किया गया है। अभी तक तपोवन टनल से नौ और रेणी से सात शव निकाले जा चुके हैं। वहीं अब भी एक सौ इक्यावन लोग लापता हैं।
यहाँ टोटल 54 बॉडीज़ हो चुकी, टनल से कुल 9 रिकवर हुई हैं, 7 हमारी रैनी साइड से हुई हैं और अभी चौवन का टोटल फिगर है।
देश की सबसे बड़ी आबादी की प्यास बुझाने वाले उत्तराखंड के पहाड़ों में ही पानी की किल्लत होने लगी है। अभी सर्दियां खत्म भी नहीं हुई हैं, लेकिन RUDRAPRAYA जिला पानी के गंभीर संकट से जूझ रहा है। गांव वाले पानी की एक एक बूंद के लिए परेशान हो रहे हैं। दरअसल ऊंचाई वाले इलाकों में बर्फबारी और निचले क्षेत्रों में बारिश नहीं होने की वजह से प्राकृतिक जल स्रोत सूखने लगे हैं। इसके अलावा जिले के कई इलाकों में सड़क निर्माण का काम भी चल रहा है, जिस वजह से पेयजल योजना क्षतिग्रस्त हो रखी है। इसी वजह से ग्रामीण इलाकों में पानी का गंभीर संकट पैदा होने लगा है। मसूरी में पहली बार जुबिन नौटियाल ने चमोली जिले के रैणी गांव में आई आपदा को लेकर लाइव कॉन्सर्ट किया, जिसको करीब तीन लाख से ज्यादा लोगों ने ऑनलाइन देखा। सैकड़ों की तादाद में जुबिन के प्रशंसक मसूरी पहुंचे। जुबिन नौटियाल ने माल रोड स्थित अपने होटल की छत से लाइव कॉन्सर्ट किया, जिसमें इनके साथ कई बड़े म्यूजिशियन थे। वहीं माल रोड पर लगी स्क्रीनों के माध्यम से लोगों ने उनके गीतों को सुना और देखा। इस मौके पर जुबिन नौटियाल ने लाइव कॉन्सर्ट में अपने नए और पुराने गाने गाए, जिसने सभी के मन को मोह लिया। तीर्थ नगरी ऋषिकेश में अभिनेता RAJKUMAR RAO त्रिवेणी घाट पहुंचे। देर शाम त्रिवेणी घाट पहुंचकर RAJKUMAR RAO ने मां गंगा जी की आरती की और वहां से वहां पर वो लगभग 20 मिनट रुके। उसके बाद पूजा करने के बाद वो सीधे शूटिंग के लिए निकल गए। इसी दौरान सुरक्षा के भी कड़े इंतजाम किए गए थे।
बदलते दौर के साथ ही मानव लगातार प्रकृति का दोहन कर रहा है। इसके चलते आए दिन प्रकृति आपदा होती है। हाल ही में चमोली जिले में आई आपदा मानव की गलत नीतियों का ही नतीजा माना जा रहा है। वहीं कैबिनेट मंत्री और पौड़ी के जिला प्रभारी सुबोध उनियाल का कहना है कि चमोली जिले की घटना से हम सभी को सबक लेना चाहिए। हिमालय राज्यों के लिए अलग से न सिर्फ नीति बनाई जानी चाहिए, बल्कि केंद्र में भी उसका अलग से मंत्रालय होना चाहिए। हरिद्वार में होने वाले महाकुंभ मेले को लेकर केंद्र और राज्य सरकार द्वारा जारी गाइडलाइंस को प्रभावी रूप से लागू करना उत्तराखंड पुलिस के लिए बड़ी चुनौती का विषय है। इसके लिए अब अधिकारियों की मीटिंग का दौर शुरू हो गया है। इतना ही नहीं, कोरोना महामारी को देखते हुए कुंभ को लेकर जारी गाइडलाइंस को प्रभावी रूप से धरातल पर लागू करने के लिए 19 फरवरी को अंतर्राज्यीय स्तर पर पुलिस बैठक का आयोजन देहरादून में किया जाएगा। इस दौरान उत्तराखंड के पड़ोसी राज्य पंजाब, हरियाणा, हिमाचल और उत्तर प्रदेश जैसे प्रदेशों की पुलिस के आला अधिकारी भी इस बैठक में शामिल होंगे। लालकुआ गोला रोड स्थित सेंचुरी मुख्य गेट के सामने दो दिन पहले तीन दुकानों में हुई चोरी का पुलिस ने खुलासा कर दिया है। पुलिस ने इस मामले में तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया है। साथ ही उनके कब्जे से हजारों की नकदी और चोरी का सामान बरामद कर लिया है। लेकिन अभी भी इस घटना का एक आरोपी फरार है। वहीं पुलिस पूछताछ में आरोपियों ने बताया कि वो नशे की पूर्ति के लिए चोरी की घटनाओं को अंजाम देते थे। उत्तरकाशी के भटवाड़ी प्रखंड में पापड़ गार्ड के पास एक सुमो गाड़ी दुर्घटनाग्रस्त हो गई, जिसमें वाहन चालक गंभीर रूप से घायल हो गया था और इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। वहीं एसडीआरएफ की टीम ने रेस्क्यू किया। केंद्र सरकार की सुगंध मिशन योजना के तहत लेवेंडर के फूल की खेती के बारे में मसूरी और आसपास के क्षेत्रों में किसानों को लेकर वन विभाग द्वारा कार्यशाला का आयोजित की गई, जिसमें हाल ही में प्रधानमंत्री से प्रोग्रेसिव फार्मर का अवार्ड लेने वाले भारत भूषण ने लेवेंडर की खेती के बारे में विस्तार से जानकारी दी। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर के किसानों ने मक्के की पारंपरिक खेती छोड़ पहाड़ियों के ढलान पर खुशबूदार लेवेंडर के फूल की खेती शुरू की है, जो उनके लिए अपेक्षाकृत अधिक फायदेमंद होने के साथ जिले में बैंगनी क्रांति की भी शुरुआत है। केंद्र सरकार के सुगंध मिशन योजना के तहत लेवेंडर के फूल की खेती करने वाले किसानों ने कहा कि गैर पारंपरिक सुगंधों पौधों की खेती शुरू कर वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आत्मनिर्भर भारत के सपने को साकार करने वाले हैं। वहीं इस मौके पर ज्योति मारवा ने कार्यशाला के दौरान लेवेंडर की खेती को लेकर एक स्लाइड शो के माध्यम से लोगों को इसकी खेती के बारे में जानकारी दी। हल्द्वानी में इन दिनों वाहनों के चालान को छुड़ाने के लिए फरियादों को सरकारी दफ्तरों के चक्कर काटने पड़ रहे हैं। फरियादी इतने परेशान हो गए हैं कि वो कभी आरटीओ दफ्तर जा रहे हैं तो कभी सीओ दफ्तर, लेकिन चालान छूटने का कोई भी पता नहीं है। सीओ भूपेंद्र धोनी का कहना है कि सीओ ऑफिस से नए नियम के तहत आरटीओ को चालान भेजे जा रहे हैं, लेकिन आरटीओ ऑफिस से बिना निस्तारण के ही चालान वापस आ रहे हैं। इस महीने 40 चालान आरटीओ ऑफिस भेजे गए थे जो वापस आ गए हैं, लिहाजा लोगों को भी परेशानी उठानी पड़ रही है।
कांग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता दीपक बलूटिया ने चमोली हादसे में राज्य सरकार द्वारा चलाए जा रहे बचाव राहत कार्यों पर सवाल खड़े किए हैं और कहा है कि सरकारी मशीनरी के अभाव में लेट लतीफी हो रही है, जिसकी वजह से इस आपदा में कई लोगों की जान चली गई है। तपोवन आपदा के बाद जिला प्रशासन सीमांत गांवों को मुख्यधारा से जोड़ने में लगा हुआ है। बेहद कम समय में वहां पर मूलभूत सुविधाएं सुचारू हो रही हैं, जिससे अब प्रभावित गांवों में धीरे-धीरे हालात सामान्य होने लगे हैं। यूपीसीएल के अधिशासी अभियंता कैलाश कुमार ने बताया कि तपोवन आपदा में 3000 मीटर विद्युत लाइन क्षतिग्रस्त होने से सीमांत गांव पैंग की विद्युत आपूर्ति बाधित हुई थी। पैंग गांव में जिला प्रशासन द्वारा आपदा के बाद सभी परिवारों को सोलर लाइट बांटी गई है। लालकुआ में राजस्व विभाग की लीज निरस्त भूमि पर कब्जा जमाए बैठे कब्जेदारों के खिलाफ कार्रवाई करने और लीज निरस्त भूमि को कब्जे में लेने की मांग को लेकर उत्तराखंड बेरोजगार संगठन ने उप जिलाधिकारी के माध्यम से जिलाधिकारी को ज्ञापन दिया। उत्तराखंड बेरोजगार संगठन के कुमाऊं मंडल अध्यक्ष दीपक जोशी के नेतृत्व में एकत्रित युवाओं ने तहसील कार्यालय पहुंचकर जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंपते हुए कहा, लालकुआ में बस अड्डा, पार्किंग स्थल, फायर स्टेशन, क्रिकेट स्थल सहित अन्य स्थलों को बनाने की मांग की है। वहीं युवाओं ने कहा कि इससे पहले भी ज्ञापन दिया गया था, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं की गई। साथ ही चेतावनी देते हुए युवाओं ने कहा कि अगर 15 दिन के अंदर नगरवासियों की मूलभूत सुविधा और भू माफियाओं के खिलाफ कार्रवाई नहीं की गई तो हम सड़कों पर उतरेंगे। उत्तराखंड की खबरों में बस इतना ही, लेकिन देश दुनिया के और खबरों से रूबरू होने के लिए आप देखते रहिए News World India.